एक बात बताइए फ्रेंड्स, क्या जब भी आप लोग suji ka dhokla बनाते हैं तो dhokla फूलता नहीं है, स्पॉन्जी नहीं बनता है, dhokla बैठ जाता है या खाने में टेस्टी नहीं बनता है? तो आज मैं आप लोगों के साथ suji dhokla की रेसिपी शेयर करूंगी, जिस तरीके से मैं बनाती हूँ उस तरीके से। तो आप देख सकते हैं ये suji dhokla कितना परफेक्ट बना है, बिल्कुल स्पॉन्जी और सॉफ्ट dhokla बना है। हेलो एवरीवन, मैं हूं नीलम और स्वागत है आपके अपने channel cook with A to Z rasoi में। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आने वाले दिनों में इस तरीके की बहुत सारी रेसिपीज़ आपको देखने को मिलेगी। और हाँ फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिए। अगर आपका कुछ भी क्वेश्चन है, आपको रेसिपी से रिलेटेड कुछ भी डाउट है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछिए। तो देखिए, मैं आपको ये dhokla तोड़ के भी दिखा देती हूँ। अंदर से भी बहुत ही ज़्यादा ये जालीदार बना है, बहुत ही स्पॉन्जी और सॉफ्ट dhokla बना है। तो चलिए बिना देरी करे फटाफट से रेसिपी की शुरुआत करते हैं। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने एक कटोरी सूजी ली है। अगर हम इसे ग्राम्स में देखेंगे तो करीब 100 ग्राम ये सूजी है। अब ये सूजी थोड़ी सी मोटी है, इसीलिए मैं इसको इस मिक्सी जार में डाल के पीस लूँगी, क्योंकि बारीक सूजी का dhokla बहुत ही बढ़िया बनता है। लेकिन कोई दिक्कत की बात नहीं है, अगर आपके पास बारीक सूजी नहीं है तो आप इस तरीके से सूजी को पीस के भी ले सकते हैं, उससे भी dhokla बहुत ही बढ़िया बनता है। तो देखिए, सूजी को पीसने के बाद ये कितना बारीक हो चुका है। अब इस सूजी को हम एक मिक्सिंग बोल में डाल देते हैं। लेकिन अगर आप पहले से ही बारीक वाली सूजी ले रहे हैं तो उस सूजी को आपको मिक्सर में पीसने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने लिया है ये एक कटोरी बेसन। बेसन वज़न में हल्का होता है, इसलिए हमें इसे ग्राम्स में नापने की ज़रूरत नहीं है। तो जिस कटोरी से हम सूजी ले रहे हैं उसी कटोरी से हमें एक कटोरी बेसन लेना है और इसे अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर लेना है ताकि सूजी और बेसन अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो एकदम से हमें एक ग्लास भर के पानी इसमें नहीं डालना है। पहले मैं इसमें आधा ग्लास पानी डालूंगी, इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी, इसकी कंसिस्टेंसी चेक करूँगी। अगर मुझे लगेगा कि पानी की और ज़रूरत है तो मैं इसमें और पानी डालूंगी। अब इस ढोकले का जो घोल हमें बनाना है, जैसे हम पकौड़ी के लिए पकौड़ी के लिए जो बेसन का घोल बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके का घोल हमें, उतना ही गाढ़ा घोल हमें इसका भी बनाना है। तो देखिए, सूजी फूलती है ना फ्रेंड्स, इसमें सूजी का इस्तेमाल हम कर रहे हैं ना dhokla बनाने के लिए, तो सूजी फूलेगी, तो इसीलिए इसकी कंसिस्टेंसी हम बाद में भी चेक करेंगे। तो इसे हमें आधे घंटे के लिए ढक के रख देना है और आधे घंटे तक हमें सूजी को फूलने देना है। तब तक हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने एक मिक्सी जार लिया है। यहाँ पे मैं दो हरी मिर्च का इस्तेमाल कर रही हूँ। आपको ढोकले में तीखा कितना चाहिए वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप तीखा खाना ज़्यादा पसंद करते हैं तो दो हरी मिर्च की जगह पे आप तीन से चार हरी मिर्च भी ले सकते हैं। तो हरी मिर्च को इस तरीके से तोड़ के हमें डालना है। यहाँ पे ये एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, ऊपर का छिलका मैंने निकाल दिया है। अदरक को हम इस तरीके से छुरी से कट करके इस मिक्सी जार में डाल देंगे। dhokla में जब हम अदरक डालते हैं तो dhokla का जो स्वाद है वो बिल्कुल मार्केट जैसे dhokla जैसा हो जाता है। तो देखिए, यहाँ पे हाफ टी स्पून के करीब हमें साबुत धनिया लेना है, हाफ टी स्पून हमें जीरा लेना है, अब हमें क्या करना है, इन सबको अच्छी तरीके से दरदरा पीस लेना है। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, बिना पानी के ही हमें पीसना है, बस इसको दरदरा पीस लेना है। तो देखिए मैंने इसको पीस लिया है, मैं आपको दिखा देती हूँ मैंने इसको किस तरीके से पीसा है। तो ये देखिए फ्रेंड, कुछ इस तरीके से मैंने इसको दरदरा पीस लिया है। ये देखिए इस तरीके से हमें इसे पीसना है। तो देखिए फ्रेंड, suji dhokla का जो बैटर हमने ढक के रखा था इसे आधा घंटा हो चुका है। बहुत बढ़िया तरीके से सूजी फूल चुकी है। अभी हम इसमें पानी नहीं डालेंगे, अगर हमें ज़रूरत पड़ेगी तो ही हम पानी डालेंगे। तो सबसे पहले हम इस बैटर को एक बार दोबारा से अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरीके की है। मैं इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालने वाली हूँ। तो ये जो हमने पिसा हुआ मसाला था, जो दरदरा मसाला हमने पीस के लिया था, ये सारा मसाला हम इस बैटर में डाल देते हैं। अब हम इसमें डालेंगे चीनी। तो यहाँ पे मैं दे रही हूँ दो टीस्पून के करीब चीनी। आपने देखा होगा dhokla का जो स्वाद है वो थोड़ा सा तीखा, मीठा और खट्टा होता है, तो इसीलिए हमें इसमें दो टीस्पून हम चीनी डालेंगे। नमक डालेंगे हाफ टी स्पून के करीब। नमक आप अपने हिसाब से स्वाद अनुसार इसमें डाल सकते हैं। एक टेबल स्पून हमें इसमें तेल डालना है। तेल डालने से dhokla अंदर से जालीदार बनता है, तो इसीलिए हमें इसमें एक टेबल स्पून के करीब तेल डालना है। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैं दो टीस्पून के करीब नींबू का रस इसमें डालूंगी, या फिर आप एक काम कर सकते हैं, एक मीडियम साइज़ के नींबू को कट करके उसका पूरा रस आप इस dhokla बैटर में डाल सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों का हम बहुत अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। जिस तरीके से हम ये rava dhokla बना रहे हैं उसी तरीके से सिर्फ बेसन के आटे का dhokla भी बनता है, khaman dhokla भी बनता है, वाइट कलर का dhokla भी बनता है और सैंडविच dhokla भी बनता है। अगर आप इन सब ढोकले की रेसिपीज़ भी चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, तो ये सारे ढोकले की रेसिपीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर ज़रूर करूँगी फ्रेंड। तो देखिए ये बैटर हमारा तैयार हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, इस तरीके से कोई भी टीन ले लेंगे। ये केक टीन है, आप केक टीन भी ले सकते हैं या फिर dhokla टीन भी ले सकते हैं। अगर आप dhokla टीन या केक टीन नहीं है तो आप कोई भी थाली ले लीजिए, उसको अच्छी तरीके से तेल से ग्रीस कर लेना है, जैसे मैंने इस टीन को तेल से ग्रीस कर लिया है। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैं dhokla बनाने के लिए इनो का इस्तेमाल कर रही हूँ। मैं यहाँ पे सोडा का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, लेकिन अगर आप इनो का इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं तो हाफ टी स्पून आप इसमें सोडा भी डाल सकते हैं। लेकिन सोडा डालने से पहले आपको उस सोडा को नींबू के रस में मिक्स करके डालना है। तो देखिए इनो से dhokla बहुत ही बढ़िया बनता है, तो मैं सजेस्ट करूँगी कि आप dhokla बनाने के लिए इनो का ही इस्तेमाल करें। तो देखिए सारा पैकेट मैंने इनो का इस dhokla बैटर में डाला है। अच्छी तरीके से हम इसे मिक्स कर लेंगे। और जो इनो हमें इस्तेमाल करना है वो सादा वाला इनो यूज़ करना है, जो नींबू फ्लेवर का होता है वो। दो बूंद मैंने इसमें येलो फूड कलर के डाले हैं। अच्छी तरीके से इसको दोबारा से मिक्स कर लेंगे। तो ये काम आपको फटाफट से करना है फ्रेंड, नहीं तो जो इनो का पावर है वो निकल जाएगा, तो उसके बाद dhokla परफेक्टली फूलेगा नहीं। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। तो चलिए इस dhokla बैटर को मैं इस टीन में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ, जिसको मैंने पहले से ही ऑयल से ग्रीस कर लिया है।
तो dhokla बैटर को हमें स्टीम करने के लिए रखना है। तो देखिए फ्रेंड, पहले से मैंने गैस पे ये कढ़ाई रखी है। कढ़ाई में मैंने करीब डेढ़ ग्लास पानी डाला है और पानी में अच्छी तरीके से उबाल भी आ चुका और इसके बीच में मैंने एक स्टैंड भी रखा है। तो इस dhokla टीन को इसमें रखेंगे और ऊपर से हम इसको ढक देंगे। आप इसे करीब 20 मिनट तक स्लो गैस पे स्टीम होने दीजिए। 20 मिनट तक आपको इसको बिल्कुल भी खोल के नहीं देखना है। तो देखिए करीब 22 मिनट हो चुके हैं, मैंने dhokla को स्टीम करने के लिए रखा था। तो इस तरीके से हाथ से हम चेक कर लेंगे, अगर बैटर हाथ में नहीं चिपकता है तो इसका मतलब हमारा dhokla बनके एकदम परफेक्टली तैयार है। या फिर इस तरीके से हम छुरी भी इंसर्ट करके देख सकते हैं, अगर ये बैटर इस छुरी में नहीं चिपकता है तो इसका मतलब हमारा dhokla बनके एकदम परफेक्ट तैयार है। तो इसको पहले हम ठंडा होने देंगे, पूरी तरीके से रूम टेम्परेचर पे हमें ठंडा कर लेना है। तो देखिए अब ये पूरी तरीके से ठंडा हो चुका है। तो चलिए अब हम इसे डीमोल्ड करते हैं। तो सबसे पहले हम छुरी लेंगे और छुरी से इसकी किनारियों को इस तरीके से हम लूज़ कर लेंगे ताकि dhokla एकदम अच्छी तरीके से टीन से बाहर निकल आए। तो इस तरीके से हमें इसकी किनारियों को लूज़ कर लेना है। अब कोई भी प्लेट या थाली लीजिए, इस तरीके से हम टीन को पलट लेंगे, ऊपर से थोड़ा सा टैप कर लेंगे तो dhokla एकदम आसान तरीके से निकल आएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, suji ka dhokla बनके हमारा तैयार है। कितना परफेक्ट dhokla बना है, एकदम सॉफ्ट बना है, स्पॉन्जी dhokla बना है, बहुत ही बढ़िया dhokla बना है। ये देखिए आप खुद देख सकते हैं। तो चलिए इस dhokla को मैं कट कर लेती हूँ। तो इस तरीके से बराबर साइज़ में मैं इसको कट कर लूँगी। तो आप देख सकते हैं कितने स्मूथली तरीके से ये कट हो रहा है। तो देखिए फ्रेंड, बस एक कटोरी सूजी और एक कटोरी बेसन से ये पूरे परिवार के लिए आप इतना सारा dhokla बना सकते हैं। तो देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ एक पीस निकाल के कि कितना ये सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है। तो देखिए इसमें जालियाँ किस तरीके से आई हैं और सॉफ्ट देखिए ये कितना सॉफ्ट बना है। ये देखिए कितना सॉफ्ट dhokla बना है और एकदम स्पॉन्जी भी बना है। ये देखिए, वैसे तो ज़्यादातर मैंने देखा है कि suji ka dhokla जब भी बनाते हैं तो वो बैठ जाता है, अच्छे तरीके से फूलता नहीं और स्पॉन्जी तो बिल्कुल भी नहीं बनता और इस तरीके से जालीदार भी नहीं बनता है। इसीलिए मैंने आपको कहा कि suji ka dhokla बनाने के लिए हमें सूजी बारीक वाली लेनी है। बारीक वाली सूजी से ही इतना अच्छा dhokla बनता है। तो चलिए अब हम इसका तड़का बना लेते हैं। तो गैस पे मैंने एक कढ़ाई रखी है, इसमें थोड़ा सा मैंने तेल डाला है। तेल अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है। हाफ टी स्पून हम इसमें राई डालेंगे। सरसों अच्छी तरीके से सरसों को पहले चटकने देंगे, चटकने की आवाज़ आनी चाहिए। सरसों बिल्कुल भी कच्ची नहीं रहनी चाहिए, नहीं तो सरसों से dhokla में कड़वा सा स्वाद आएगा। तो इसीलिए हमें सरसों को अच्छी तरीके से चटका लेना है। बिल्कुल एक पिंच हम इसमें हींग डालेंगे। अब अच्छी तरीके से चम्मच से हिलाने के बाद हम इसमें करीब आधा ग्लास से भी कम हम पानी डालेंगे। अब इस तड़के में स्वाद आए इसके लिए हमें क्या करना है, इसमें हम नमक और चीनी डालेंगे। तो देखिए बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस इस तड़के में स्वाद आए इसलिए हमें इसमें नमक डालना है। बिल्कुल थोड़ा सा नमक मैंने डाला इसमें।
याद रखना है, dhokla का बैटर हम जब बना रहे थे उसमें नमक और चीनी हमने पहले से ही डाला है, तो इसीलिए बस हाफ टी स्पून के करीब मैं इसमें चीनी डाल रही हूँ। बस मैंने आपको जैसे पहले ही बताया कि इसके तड़के में स्वाद आए इतना ही हमें नमक और चीनी इसमें डालना है। तो अब ये हमारा तड़का तैयार हो चुका है। आप चाहे तो इस तड़के में हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, आप चाहे तो इस तड़के में करी पत्ता भी डाल सकते हैं, अगर आप चाहे तो इस तड़के में हरा धनिया भी इसी में डाल सकते हैं, लेकिन मैं हरा धनिया dhokla के ऊपर से डालूंगी, इसलिए मैं इसको तड़के में हरा धनिया नहीं डाल रही हूँ। इस तड़के के पानी को हमें इस तरीके से चम्मच से उठा के ढोकले पे डालना है। इससे क्या होगा, dhokla अच्छी तरीके से मॉइस्ट हो जाएगा। तो देखिए इस तरीके से चम्मच से लेना है और एक एक ढोकले के ऊपर हमें इस तरीके से डालते जाना है फ्रेंड्स। एक बार आप इस dhokla की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसे लगी। मैं हंड्रेड परसेंट कहती हूँ आपको ये रेसिपी बहुत अच्छी लगेगी, बहुत ही टेस्टी dhokla बनता है। एक बार आप इसे बनाएंगे तो मार्केट का dhokla खाना भूल जाएंगे। तो इसके ऊपर से मैं थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालूंगी और ऊपर से मैं थोड़ा सा ये ग्रेट किया हुआ कोकोनट डालूंगी। गीला वाला नारियल लेना है, गीले नारियल को आपको ग्रेट करके इसके ऊपर डाल देना है इस तरीके से। तो ये देखिए हमारा परफेक्टली ये rava dhokla बनके तैयार है। देखिए कैसा लग रहा है, बहुत बढ़िया लग रहा है ना। क्या आ रहा है आपके मुंह में पानी इसको देख के? अगर आ रहा है तो आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। तो चलिए एक dhokla हम तोड़ के देखते हैं अंदर से ये कैसा बना है। तो ये देखिए फ्रेंड, अंदर से भी ये एकदम परफेक्टली और जालीदार बना है। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करिए और मुझे कमेंट करके बताइए आपको मेरी रेसिपी कैसे लगी। वीडियो को लाइक और शेयर करिए, चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि ऐसे नए नए वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। स्वस्थ खाइए, मस्त रहिए और अपना ख्याल रखिए। मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thanks for watching, bye bye.